ये 18 मीटर वाइड रोड सीधे जा रही है बी ब्लॉक की तरफ। सामने जब आप Madhuban Bapudham में आएंगे तो आप ये वीडियो ऑन कर लीजिएगा, तो इससे आपको गाइडेंस रहेगी बी ब्लॉक के बारे में। ये दो बड़े टंकी जो दिखेंगी ये बी ब्लॉक है और बी ब्लॉक के बीच में से ही जा रही है नॉर्दर्न पेरिफेरल रोड, जो कि फ्लाईओवर भी है। अभी देखेंगे लेटेस्ट क्या चल रहा है यहाँ पर वर्क, डिटेल में बात करेंगे। ये फ्लाईओवर पता नहीं कब बनेगा, बनेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। ये कन्वीनियंट शॉपिंग सेंटर का प्लॉट है, काफ़ी बड़ा प्लॉट है ये। तो अगर आप डी में जाएंगे तो डी में वहाँ पर दुकानें बन गई हैं। तो उम्मीद करते हैं कि जब वहाँ दुकानें अच्छी बन गई हैं, जीडीए ने अच्छी दुकानें बनाई हैं वहाँ पर, तो यहाँ पर भी बहुत अच्छी शॉप्स बनेंगी। देखिए कन्वीनियंट शॉपिंग सेंटर, उसके सामने ये 9 मीटर की वाइड रोड है और फिर ये 150 स्क्वायर मीटर के प्लॉट है। तो नंबरिंग देख लीजिए, बी वन सिक्सटी सेवन कोने का है और बी वन एटी फोर कोने का है। फिर उसके पीछे बी वन एटी फाइव है कॉर्नर और बी टू ज़ीरो टू है। ये कन्वीनियंट शॉपिंग सेंटर है जो आपको दिख रहा है, टंकी के बराबर में 18 मीटर वाइड रोड है, यानी कि 60 फुट की सड़क है। फिर ये जो हरियाली सी दिख रही है आपको, ये कन्वीनियंट शॉपिंग सेंटर है। ये फिर 30 फुट की सड़क है और यहाँ पर देखिए ये नाली का वर्क हो चुका है, आगे तक इसको बना रहे हैं। तो ये कोने का जो प्लॉट है ये 184 नंबर है, कॉर्नर का प्लॉट थोड़ा बढ़ जाता है। तो यहाँ से अब आपके प्लॉट को नापा जाएगा। देखिए नाली के इस कोने से फिर प्लॉट स्टार्ट हो जाएगा। तो ये 150 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं, बिल्कुल फ्लाईओवर के बराबर में। और ऐसा कहा जाता है कि फ्लाईओवर का कट एक इस तरफ भी उतरेगा, वो आपको चेक करना पड़ेगा कि उतरेगा कि नहीं उतरेगा। और ये 150 स्क्वायर मीटर के पीछे 150 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं। और जो आप पीछे देख रहे हैं वो येलो कलर में ई डब्ल्यू एस के फ्लैट हैं और उसके बराबर में मिनी एम आई जी के फ्लैट हैं। तो ये बी फॉर बॉम्बे ब्लॉक पड़ता है, बिल्कुल मेरठ रोड के नज़दीक। रेल का फाटक है, अभी वहीं से ही सारा ट्रैफिक चल रहा है। और रैपिड रेल स्टार्ट हो चुकी है 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। अभी रैपिड रेल साहिबाबाद से दुहाई तक, और फिर ये उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी वो मेरठ से फिर आगे सराय काले तक कहाँ तक जाएगी, और फिर ये प्रपोज्ड है कि फिर वो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक जाएगी।
जो आप ये बड़े बड़े बिजली के खंभे देख रहे हैं, ये हाई टेंशन लाइन देख रहे हैं, ये जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ वहाँ ये नॉर्दर्न पेरीफेरल रोड है आगे तक। और फिर ये नॉर्दर्न पेरीफेरल रोड एक तरफ चली जाएगी लोनी, उस तरफ लोनी चली जाएगी मेरठ रोड की तरफ से, और फिर ये 100 मीटर वाइड रोड में मर्ज होगी। आपको याद रखना है कि Madhuban Bapudham के बराबर से 100 metre wide road propose layout layout plan में है। जितनी चौड़ी सड़क दिल्ली से आ रही है, अक्षरधाम के सामने आपने देखा होगा वो चौड़ी सड़क, इतनी ही चौड़ी सड़क Madhuban Bapudham के बराबर में से प्रपोज्ड है। तो ये 45 metre wide road 100 metre wide road में मर्ज हो जाएगी। ये देखिए, ये मेरठ रोड है, ये प्रपोज लेआउट प्लान है जीडीए का। ये नॉर्दर्न पेरीफेरल रोड जो फ्लाईओवर है वो नॉर्दर्न पेरीफेरल रोड 45 मीटर चौड़ा। तो देखिए इस फ्लाईओवर के इस तरफ भी बी ब्लॉक है, इस तरफ भी बी ब्लॉक है। और जब आप आएंगे तो रेल के फाटक वाली ये सड़क है, जो ये फाटक की सड़क है उसके इधर की तरफ ए ब्लॉक है और इधर की तरफ बी ब्लॉक है। तो ये रोड सीधे गोल चक्कर पे जा रही है। उसके बाद में ये ग्रुप हाउसिंग है। ए ब्लॉक में अभी कुछ भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन हाँ सीवर का और पार्क वगैरह का काम चल रहा है। तो ये 45 मीटर वाइड रोड देखिए आगे जा कर के ये 100 मीटर वाइड रोड है। देखिए 100 metre wide road master plan, ये चली जाएगी डासना की तरफ। और जब आप गोविंदपुरा में देखेंगे गौड़ के फ्लैट्स बने हुए हैं, गौर होम्स बने हुए हैं, तो उसके सामने एक सड़क है 45 मीटर वाइड, वो आगे जाके रुक गई है। देखिएगा आप, क्योंकि वो 100 मीटर वाइड रोड में वो मर्ज होगी। अब ये बी ब्लॉक का ये पार्क है, इसके चारों तरफ 40 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं। 40 स्क्वायर मीटर का प्लॉट अपने आप में एक अट्रैक्शन रहा है, क्योंकि कम प्राइसेस में ज़मीन खरीदने के लिए, कोई स्टार्ट करने के लिए, या जिसके पास कम बजट है तो वो 40 स्क्वायर मीटर पे चला जाता है। फिर 60 स्क्वायर मीटर है, फिर 150 स्क्वायर मीटर है। तो ये वही शॉपिंग सेंटर का प्लॉट है। देखिए यहाँ पे हम देख पा रहे हैं 6144 स्क्वायर मीटर का ये शॉपिंग सेंटर है। फिर 9 मीटर की रोड, फिर प्लॉट्स, फिर 9 मीटर की रोड, फिर 60 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं, फिर 40 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं। ये पार्क है, ये एक बड़ा पार्क है। इस फ्लाईओवर पे दो तीन आदमी काम करते हुए दिखते हैं। न्यूज़पेपर में आता है इसको पैसा दे दिया है, फिर अब ये जल्दी स्टार्ट हो तो कुछ योजना को भी पंख मिले, लेकिन क्यों नहीं ये बन पा रहा है ये अभी तक नहीं समझ में आ पा रहा है। जल्द बनेगा, बहुत बार न्यूज़पेपर में आ चुका है। अगर आप गूगल पे भी टाइप करेंगे R O B Madhuban Bapudham तो उसका आपको डिटेल मिल जाएगा।
आरओबी मतलब रेल ओवर ब्रिज, और ये इसी कंडीशन में ही दिखता है। जितना ये बना हुआ है ये इसी कंडीशन में दिखता है। ये नाली वगैरह का काम तो चल रहा है, तो जल्दी फ्लाईओवर ये बने। इस फ्लाईओवर के एक तरफ रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं और दूसरी तरफ मेरठ रोड की तरफ कॉमर्श इंडस्ट्रियल प्लॉट्स हैं। डी में ये लेआउट प्लान है शॉप्स का, कन्वीनियंट शॉप्स हैं। देखिए पॉकेट डी Madhuban Bapudham की शॉप्स हैं और यहाँ पर शॉप्स के साइजेस लिखे हुए हैं। तो चैनल आपको अच्छा लगा है तो आप उसको सब्सक्राइब करिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। तो यहाँ पर ये शॉप्स बन चुकी हैं। डी ब्लॉक में बुनकर मार्ट के पास में ये शॉप्स हैं और उम्मीद करते हैं जल्दी इनका जीडीए ऑक्शन करे। तो यहाँ पर देखिए स्पेस दिया गया है कार पार्किंग का, उसके ये और फिर ये शॉप्स हैं। जैसे देखिए कॉर्नर की ये शॉप है, ये शॉप है। तो जीडीए की वेबसाइट को आप विज़िट करते रहिए, उसमें आपको पता लगेगा कि क्या उसका रेट रहेगा। और ये देखिए सब पोस्ट ऑफिस का काफ़ी बड़ा साइज़ का यहाँ पे प्लॉट है, शॉप है, उसको कवरिंग कह सकते हैं। तो ये भी शॉप्स हैं और बहुत सुंदर ये शॉप्स बनाई हैं जीडीए ने। ये शॉप्स बिल्कुल ई ब्लॉक के प्लॉट्स हैं 200 स्क्वायर मीटर के, उनके सामने है। जैसे कि ये शॉप्स हैं, फिर ये 30 मीटर वाइड रोड है और इसके सामने ई ब्लॉक 200 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं। पहले ग्री पहले 30 मीटर वाइड रोड पड़ेगी, फिर ग्रीन बेल्ट पड़ेगी, उसके बाद में फिर साढ़े सात मीटर की रोड पड़ेगी और फिर प्लॉट्स पड़ेंगे। ये ई ब्लॉक के प्लॉट्स, ये देखिए 30 मीटर वाइड रोड है, इसके सामने कन्वीनियंट शॉप्स के सामने 30 मीटर वाइड रोड है, फिर ग्रीन बेल्ट है, फिर साढ़े सात मीटर की सड़क है और ये फिर 200 स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं। उसके पीछे नब्बे है, एक सौ आठ गज के प्लॉट हैं, फिर उसके सामने नौ मीटर की सड़क है और फिर ये एल आई जी के फ्लैट हैं। इस सामने इस तरफ बुनकर मार्ट है। तो जो 240 गज के प्लॉट हैं वो 716 नंबर से लेके 727 नंबर तक हैं और जो 108 गज के प्लॉट हैं वो 715 से लेके 680 तक हैं। यहाँ पर एक 715 मकान बन चुका है, यहाँ पर 700 नंबर का भी एक मकान बन चुका है। तो यहाँ पर डी ब्लॉक की कन्वीनियंट शॉप्स हैं। कुछ ई ब्लॉक के प्लॉट एक और तरफ भी आते हैं। ये 30 मीटर वाइड रोड 100 फुट की सड़क है। तो यहाँ पर एक अभी मकान बनना स्टार्ट हो चुका है, ये यहाँ बना हुआ है, यहाँ बना हुआ है। तो ये 240 गज के प्लॉट सामने हैं। नंबरिंग देख लीजिए आप, 665 से लेके 679। इसके सामने 6 मीटर वाइड रोड है।
तो बहुत पसंद करते हैं लोग इन प्लॉट्स को। और यहाँ पर डबल सिक्स फोर से लेके सिक्स थ्री नाइन नंबर तक के देखिए साइज़ लिखा हुआ है, एक सौ आठ गज के प्लॉट हैं, जिनका छः मीटर फ्रंट है और पंद्रह मीटर ये गहरे हैं। नौ मीटर वाइड रोड है, फिर यहाँ पर देखिए पार्क है और ये यहाँ पर एल आई जी या ई डब्ल्यू एस जो भी साइज़ लिखा हुआ है इसमें, वो यहाँ पे फ्लैट्स हैं। अब हम देख रहे हैं at present E B block, B for Bombay. क्या यहाँ पे डेवलपमेंट है, क्या यहाँ पे वर्क चल रहा है। वीडियो देखिएगा लास्ट तक, लास्ट तक वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बहुत सारी मैं बातें बताऊंगा आपको वीडियो में। तो यहाँ पर नौ मीटर की भी रोड है, साढ़े सात मीटर भी रोड है। इस सड़क पे हम चल रहे हैं पुल के बराबर बराबर। ये देखिए पुल के बराबर में जिस सड़क पे मैं चल रहा हूँ ये नौ मीटर चौड़ी है। इस सड़क पे भी हमारे को कुछ चालीस मीटर के प्लॉट मिलते हैं। ये चालीस मीटर के प्लॉट हैं। फिर देखिए वहाँ पार्क है, पार्क भी देखिए बहुत बड़े साइज का पार्क है, ये अच्छा बड़ा साइज है। देख रहे हैं इस वक्त हम लेटेस्ट जो कि वर्क यहाँ पर सीवर का वर्क चल रहा है बी में। देखिए एट प्रेजेंट ये पुल कुछ इस तरीके का, ये प्लॉट के बाहर गोल और अंदर चकोर, ये इस तरीके का सीवर यहाँ पर बना रहे हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि प्लॉट के अंदर क्यों सीवर दे रहे हैं, तो इसका भी कुछ रीज़न ज़रूर होगा।